अस्सलाम वालेकुम, this is Sadia Arshad, I am astrologer, NLP trainer and a hypnotherapist. कैसे हैं जनाब आप सब? मुझे उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं हमेशा ऐसे ही करते रहना चाहिए। क्या पता किस वक्त किस घड़ी किसकी दुआ कबूल हो जाए। मेरा ईमान ऐसा ही है, मैं उम्मीद करती हूँ आप सबका ईमान भी ऐसा ही होगा। आज हम बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे और जिस टॉपिक का इंतज़ार मुझे उम्मीद है आप सबको बहुत देर से है और आप सब ने बहुत दफ़ा इसका ज़िक्र भी किया। इनफैक्ट मैंने भी बहुत दफ़ा इसका ज़िक्र किया कि इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि बहुत जो बड़े प्लैनेट्स जिनमें से राहु केतु, इसके बारे में अक्सर ज़िक्र करती रही बहुत दफ़ा। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ वक्तन फ़वक्तन, जब भी इनकी ट्रांजिट आई, जब भी इनकी टर्न आती रही, क्योंकि हर 18 महीने के बाद इनकी ट्रांजिट होती है। और इस दफ़ा ये साल क्यों इम्पॉर्टेंट है, मैं वैसे तो अपने डिफरेंट जब मैं टीवी शोज़ करती हूँ या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे जब भी मुझे मौका मिलता है, डिफरेंट चैनल्स पे जब भी जाना होता है, मैंने हमेशा इसको एक्सप्लेन किया है कि 2023 क्यों इम्पॉर्टेंट है, 2023 में ऐसा क्या हुआ है। 2023 में आ, ऐसी तब्दीलियाँ आई हैं क्योंकि हर साल में प्लैनेट्स तो ट्रांजिट करते हैं, मगर 2023 में क्योंकि सैटर्न ने भी ट्रांजिट किया, शुरू में ही कर दिया, जुपिटर भी किया, जुपिटर की भी ट्रांजिट हो गई, राहु केतु की भी तब्दीली आई। ये ऐसा साल साबित हुआ जिसमें हर प्लेनेट की ट्रांजिट आई, क्योंकि हर साल में ऐसा नहीं होता है, हर साल में ये ज़रूरी नहीं होता है कि प्लैनेट ट्रांजिट कर जाए। राहु केतु तो ज़ाहिर है, जिस तरह मैंने अभी आपको बताया कि 18 महीने के बाद करते हैं, तो 18 महीने के अंदर हर साल तो ना आया। इसी तरह से जो सैटर्न है वो तकरीबन ढाई साल बाद, जुपिटर जो है वो तेरह महीने के बाद। तो ज़रूरी नहीं होता है कि हर साल में प्लैनेट्स ट्रांजिट कर जाए। यही चार बड़े प्लैनेट्स हैं जिनकी ट्रांजिट ज़रा देर के बाद होती है। बाकी मरकरी है, वीनस है, ये तो सन है महीने के बाद, ये वो ट्रांजिट है जो कि छोटी छोटी ट्रांजिट करते हैं, जिसकी वजह से आपको एक्सप्लेन भी किया जाता है, वीकली मंथली प्रिडिक्शंस भी दी जाती हैं। अब ये मेजर प्लैनेट्स हैं और इस साल में ये सारी तब्दीलियां आई, यानी कि सारे ही प्लैनेट्स अपने घर छोड़ के दूसरे घर में तब्दील हुए। आज की वीडियो बनाने का जो ख़ास मकसद था, आपको बताने का जो मकसद था, वो ये था कि राहु केतु क्या चेंजेस लेकर आ रहा है। अब बड़ी इंटरेस्टिंग आपको बात बताने जा रही हूँ। राहु केतु जिसको चांद की परछाई कहा जाता है, इसको नॉर्थ नोड, यानी कि राहु को नॉर्थ नोड और केतु को साउथ नोड। ये मैं सारी बातें उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे एक्सप्लेन करी जो कि सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं। Aries टू pisces क्या होने जा रहा है, it is very much important. अच्छा जी, नेक्स्ट हमारा ज़ोडिएक साइन है जी aquarius. Aquarius आप लोगों के लिए राहु आ गया है दूसरे घर में और केतु आ गया है जनाब अब आपके आठवें घर में। एक तो अच्छी बात यह है कि आपके फाइनेंसिस बहुत अच्छे होने वाले हैं, घरेलू मामलात बहुत अच्छे वाले हैं, फैमिली के साथ मामलात बड़े अच्छे होने वाले हैं। ओवरऑल सिचुएशन Aquarius आप लोगों के लिए कदरे बेहतर है, मामलात बहुत अच्छे हैं। और कुछ फाइनेंसिस को अगर मैं ये कहूँ कि अगर आप लोगों की कोई फैमिली से रिलेटेड जिस तरह इनहेरिटेंस के कुछ मामलात हैं या इनहेरिटेंस से रिलेटेड कुछ चीज़ें, तो आपको बहुत अच्छी यहाँ पे कोई फेवर मिलेगी। कोई जायदाद, कोई चीज़, कोई प्रॉपर्टी, कोई आपके नाम, जिससे पहले अगर आप किसी मामलात में फंसे हुए थे, चीज़ों में फंसे हुए थे, तो आपको कोई इसका शेयर, कोई ऐसी चीज़। लेकिन ये एक खैर अभी लंबा सिलसिला है जो मैंने 18 मंथ्स का आपको बताया, तो एक तो ये चीज़ होगी। लेकिन आपकी यहाँ पे अपने इनकम और रिसोर्सेज, आपके अपनी जो है इनकम और मामलात बिल्कुल यहाँ पे बनना शुरू हो जाएंगे और किसी बड़ी उलझन और प्रॉब्लम से आपकी फाइनली यहाँ पे कोई जान छूटेगी। जैसे एक किसी कंट्रोवर्शियल किसी सिचुएशन में अगर आप फंसे हुए थे या कोई आपके ख़िलाफ़ मुहिम चल रही थी, तो उससे अब आप यहाँ पे फाइनली निकल जाएंगे। तो ये इसी दौरानिए में आप उस चीज़ से निकल जाएंगे। अब जी।